एक आदमी एक बहुत एक खुबसूरत लड़की से शादे के शादे के बाद दोनों के जिंदगी बहुत प्यार से भुजर रही थी वो उसे बहुत चाहता था और उसकी खुबसूरती की हमें तकारेख दिया कलता था लेकिन कुछ महीनी के बाद लगकी चर्मरोग से ग्रसित हो गई और दीरे दीरे उसकी खुब सूर्टी जाने लगी खुद को इस तरह देख उसके मन में डर समाने लगा कि यदि वो बसूरत हो गई तो उसका पलती उससे नफरत करने लगेगा और वो उसकी नफरत परदाशन की कर पाएगी इस दी एक दिल पती को किसे काम से सहर्टे बाहर जाना बड़ा काम खत्म कर जब वो घर वापस रोट रहा था उसका एक्सिडेंट में गया एक्सिडेंट में उसने अपने दोनों आखे खो दे इसके बावचूद भी उन दोनों की जिंदगी सामान्य तरीके से आगे बढ़ती रही समय गुजरता रहा और अपनी चर्मरोग के कारा लड़की में अपनी घुपसूरती पूरी तरह गवा थी वो बसूरत हो गई लेकिन अंध्य पती को इस वारे में कुछ भी पता नहीं था इतलिए उसका उनसे पुसहाल पिवाही जीवन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा वो उससे उसी तरह प्यार करता रहा एक दिल उस रड़की की मौत हो गई पति अब अकेला हो गया था वो बहुत दुखी था वो उस सहर को छोड़ कर जाना चाहता था उसने अंतिम संसकार की सारी क्रिया विधी बुड़ की और सहर छोड़ कर जाने लगा तभी एक आत्मी ने पीछे से उसे पुकारा और पास आकर कहा अब तुम बीन सहरे के अखेले कैसे चलपाओगे इतने साल तो तुम्हारी पत्नी तुम्हारी सहायता कर दे थी पती ने जवाप तिया दोस्त मैं अंदा नहीं हूं मैं अंदा करने गानाटब कर रहा था क्योंकि यहीं मेरी पत्नी पता से जादा कि मैं उसकी बश्चुर्टी दे सकता मुष्टो या उसके रोग से जादा दर देना इसलिए मैं इसने साल अंदे होने का दिखावा या बहुत अच्छी पत्ती कि मैं बस उस तकना चाहता हूं